साथी नमस्कार स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में 79,000 सिच्चक बरती उत्तर कुंजी प्रक्राड आज उत्तर प्रदेश के समस्त मीडिया बंधू को जितने भी हमारे पत्रकार महोत हैं सभी का जो मैं बहुत बहुत धन्यवाद यापित करता हूँ कि आप सभी ने मुद्दे को एक बार पुना जो है जीवित किया और अपने न्यूजपेपरों के माध्यम से इसका प्रकासन किया इसके लिए मैं आपको जितना भी धन्यवाद दू कम है क्योंकि अभी तक उत्तरकुंजी प्रकार को हमेशा से ही कभी भी प्रिंट मीडिया के दुआरा दिखाया नहीं गया चाहे तो ये कितना भी बड़ा मुद्दा रहा हो हमेशा इसको छुपाया गया कभी सामने नहीं आए लेकिन आज जब एक नंबर वाले प्रकारण पर कंटम्ट की सुनवाई हुई सुनवाई के बाद जिस प्रकार से आज के न्यूजपेपरों में आप सभी ने च्छापा लोगों में थोड़ा कन्फ्यूजन था तो उस कन्फ्यूजन को मैं क्लियर कर दूँ आप यहां से इसको देखिएगा उनत्तर अजार सायक अध्यापक भरती मामले में हाई कोट ने पूछा आदेश के बावजूद अग्यरतियों को क्यों नहीं बढ़ाए गए अंग पू सच्यू परिच्छा नियामक प्रादिकारी से पूछा कि जब विसेश याचिका पर दो जज़ों की खंड़ पीट आदेश पारित कर दिया है तो उसका अनुपालन क्यों नहीं किया गया कोट ने मामले में सुनवाई के लिए 7 मार्च 2022 की तिथी निर्धारित की है यह आद तरजार सिच्छक भरती परिच्छा में सामील सभी अब्यर्तियों को एक अंक बढ़ा दिया जाए इसके बावजूद भी एक अंक इसके बावजूद भी अंक नहीं बढ़ाए गये और मानना याचिका में याची का तर्क था कि वह अनुचूचित वर का बिरती है और हाई हाई कोट आदेश को परिच्छा नियामक प्रादिकारी के समझ प्रस्तुत किया और एक अंक बढ़ाये जाने की मांगी लेकिन परिच्छा नियामक ने उसके परिच्छा परड़ाम में एक अंक नहीं बढ़ाया याची के अधिवक्ता राहल कुमार मिस्रा ने तर्क दिया कि उसने भरती परिच्छा में 89 अंक हासिल किये है एक अंक मिलने के बाद वाद चैनी सूची में सामिल हो जाएगा हाई कोट ने मामले में सची परिच्छा नियामक प्रादिकारी से जवाब मांगा है तो देखे इसमें जो थोड़ा सा आपको लग रहा है कन्फ्यूजन को त इसकी वज़े से थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है तो आपको सीधा सब्दों में मैं समझाओ कि एक नंबर का जो मामला था डबल बिंच का जो आदेश आया था डबल बिंच के आदेश को इन्होंने माना नहीं है तो हमारे द्वारा ये कंट्रिम्ट फाइल किया गया कि भ का मामला और यहां पर जनरल कटेग्री यह तो यह चीज़े यहां पर सिर्फ यसी की बात करी गई तो उससे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं हो मिस्टाइपिंग की वज़स ऐसा होता है तो वह आप सोच करके बिल्कुल भी अपने दिमार्ग में यह निगेटिव व रहे थे तो आप इस कन्फ्यूजन को बिल्कुल ही दूर करें और इस प्रक्रण को लेकर के आप फोन कॉल ना करें कि भीया निउस्पेपरों में ऐसा चाप आए देकि निउस्पेपरों मुनें जो मिलता है वो चाप देते हैं तो उसके लिए आप बिल्कुल भी निश्च अधियो का बहुत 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 दनी है